गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं दिघी जेटी। अरे यार फालतू की यार, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं चाहिए। मतलब बीच बीच में ऑफ रोड चलता है, लेकिन कंटिन्यू ऑफ रोड भी कंटाल आता है। इंडियन एंड चाइनीज़ की जगह पे इन लोग कोंकण में कुछ यहाँ का लोकल खिलाना चाहिए। हमारे मोदक आप देख सकते हो, ये बिल्कुल मोमो जगह जैसे है। गाइस अभी हम यहाँ से जाने वाले हैं दिव्यागर, जहाँ पे ये गणेश जी की स्वर्ण मूर्ति है, मतलब सोने की मूर्ति है। तो उसकी भी एक स्टोरी है, मैं आपको बताऊंगा। It is showing around 25 minutes for 15 kilometers. इस तरफ मैं पहली बार आ रहा हूँ, बट यार I am enjoying it, मज़ा आ रहा है काफ़ी। अरे यार हेलमेट का बेल्ट लगाना भूल गया मैं, चलो कोई नहीं आगे जाके लगाता हूँ। उल्टा उल्टा आगे। अरे यार फालतू की यार। इस रोड से हम गए थे ऊपर, वापस रिटर्न आए। गूगल वहाँ से दिखा रहा था, अभी यहाँ से दिखा रहा है। मतलब कभी कभी ना ये इतना कंफ्यूज कर देता है कि भाई बंदा ना गुम हो जाएगा। तो बाकी खूबसूरत है बहुत यहाँ पे, मतलब रोड अच्छा है, ब्यूटी है, इस तरफ पहाड़ है, इस तरफ समुद्र है और बीच से ये मस्त वाली सड़क। इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं चाहिए। मतलब बीच बीच में ऑफ रोड चलता है, लेकिन कंटिन्यू ऑफ रोड भी कंटाल आता है। और पिछला जो रोड हम आए थे अगरडांडा, उसके कम से कम 10-15 किलोमीटर पहले से ना रोड गंदा था, तो मज़ा नहीं आ रहा था। लेकिन चलो ठीक है। ये देखो मस्त आम के पहाड़, आम के पेड़ एकदम मस्त दिख रहे हैं।
तो गाइस हम लोग ऑलमोस्ट पहुँचे हैं, 5 मिनट का रास्ता दिखा रहा है। अरे यार ये एक तो छोटा रोड है, इतनी बड़ी गाड़ी आई है। तो गाइस यहाँ से अभी सिर्फ 3 मिनट दिखा रहा है और कैमरा मैंने इसके लिए चालू किया क्योंकि ये रोड बहुत खूबसूरत है। तो whatever is beautiful has to be seen. जो मुझे अच्छा लगेगा मैं आपको वो दिखाऊंगा।
मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
तो यहाँ पे दिखा है स्वर्ण गणेश दिव्यागर, हाफ किलोमीटर। गाड़ी कहीं पे लगाते हैं छाँव में।
A few moments later.
So guys this is a temple और इसकी स्टोरी ये है कि ये जो जगह थी, यहाँ पे जो फार्मर थे जिसकी जगह थी, उन लोग कुछ एक्सकवेट कर रहे थे, मतलब खुदाई कर रहे थे, तभी उनको एक सोने की गणेश जी की मूर्ति मिली। चलो आगे की स्टोरी मैं बाद में बताता हूँ आपको, पहले हम दर्शन करते हैं और उसके बाद मैं आगे की स्टोरी आपको सुनाता हूँ। सो गाइस अभी हमारे दर्शन हो चुके हैं गणेश जी के और अभी हम यहाँ से अपना अगला सफ़र करते हैं। तब तक मैं आपको ये मंदिर दिखाता हूँ। तो गाइस खा रहे हैं वड़ा पाव, मतलब इतनी भूख लगी थी, आधा वड़ा पाव खाया, बाद में याद आ गया तो आपको बताना है कि वड़ा पाव खा रहा हूँ, बहुत भूख लगी थी। तो अभी वड़ा पाव खाते हैं और इसके बाद है ना हम क्या खाने वाले हैं आपको बताऊँ। देख सकते हो इस पत्ते के नीचे है ना मोदक है, मोदक।
आपको अगर मालूम है तो ये महाराष्ट्र की एक डेलिकेसी है, मतलब यूजुअली संकष्टी, मतलब जो गणेश जी की का दिन होता है उस दिन लोग है ना मोदक, मतलब मोदक का भोग लगाते हैं गणेश जी को। तो यहाँ का एक स्पेशलिटी है, यहाँ पे आपको मोदक मिलेगा। ये जैसे मोमोज़ बनाते हैं ना, ये वही तरीका है, बस अंदर का जो फिलिंग होता है, तो नारियल is the main ingredient, गुड़ होता है। चलो खाते हैं, मैं आपको बताता हूँ ये कैसे दिखता है। जो गाइस भूख इतनी लगी थी कि और एक वड़ा पाव लिया। आप देख सकते हो पीछे मस्त खेत है बैकग्राउंड में, और सामने है गरम गरम वड़ा पाव, और पेट में बहुत भूख लगी है। मतलब ये परफेक्ट कॉम्बिनेशन है, एक पेट में भूख, गरम वड़ा पाव, पीछे खेत। तो चलो अभी ये वड़ा पाव खाते हैं और उसके बाद मैंने जैसे खाया मोदक खाते हैं। सो गाइस आ चुके हैं हमारे मोदक। आप देख सकते हो ये बिल्कुल मोमो जगह जैसे है, बस इसमें ना स्वीट स्टफिंग होती है। महेश भाई खा रहे हैं, अभी खा के बताएंगे कैसा है।
अच्छा।
सो गाइस अभी हम भी खाएंगे और मुझे मालूम है डिफ़ॉल्ट अच्छा ही रहेगा, तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं, पहले ही बताता हूँ ये बहुत सही है। चलो इसको खाते हैं और फिर निकलते हैं।
तुम्हाला?
हो गाइस वड़ा पाव खा के हो गया, मोदक खा के हो गया, अभी बस निकल रहे हैं यहाँ से।
हाँ।
अभी हरिहरेश्वर अराउंड 1 घंटा लगेगा, it should be around 30 odd kilometres. मैं बताता हूँ गूगल में चेक करके। सो गाइस देख सकते हो कितनी शांति है यहाँ पे। एक आध गाड़ी जाती है और गाड़ी जाने के बाद पूरा साइलेंस। यार ये मिरर से परेशान हो गया हूँ यार। Indian and Chinese, Indian and Chinese की जगह पे इन लोग कोंकण में कुछ यहाँ का लोकल खिलाना चाहिए। I don't understand यार, ये चाइनीज चाइनीज क्या लगा रहा है। एटलीस्ट दूर दराज आपको चाइनीज तो मिल ही जाता है Mumbai वगैरह में। आप सही में लगता है, आपको सही में लगता है कि ये यार लोग इतनी दूर आते हैं तो चाइनीज खाने के लिए आते हैं। यार इनको कुछ ऑथेंटिक दे दो यहाँ का, they will definitely love it. या तो एटलीस्ट टेस्ट तो डेवलप हो जाएगा उनका। यार ये बहुत सुपर्ब है, मतलब कोई भी नहीं है, हार्डली एक आध गाड़ी जा रही है, सिर्फ हम लोग दोनों हैं, दोनों तरफ झाड़ियां हैं और ये थोड़ा ठीक ठाक रास्ता है। ठीक ठाक इसके लिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप देख ही सकते हो बीच बीच में खड्डे हैं, बीच बीच में थोड़ा ठीक है। और ये मिरर <laughs> यार, ये मिरर ने मुझे परेशान कर दिया यार।
Guys, it is showing 10 minutes. Kilometre कितने हैं दिख नहीं रहे, धूप सामने धूप है और मेरी आंखों में बहुत वैसे ही चश्मा लगता है मुझे, तो ज़्यादा तकलीफ हो रही है। तो चलो कोई नहीं, 10 मिनट मतलब अराउंड 6-7 किलोमीटर रहेंगे। And that is the view. यहाँ पे समुंदर है। सो अभी हम वापस समुंदर के किनारे आ चुके हैं, पहाड़ों में से गुजर गुजर के। The mountains are really beautiful, the road is really beautiful. इतने ट्विस्टीज है, it's a mix of everything. अरे यार, मिरर सोच रहा हूँ निकाल के रख दूँ। सो गाइस, रोड बहुत ख़राब हो चुका है। अभी जब भी मैंने बोला था आपको कि रोड एकदम सुपर हो गया, तो 10 मिनट दिखा रहे थे, अभी 7 मिनट दिखा रहे हैं, मतलब हार्डली कुछ डिस्टेंस हमने क्रॉस किया और ये रोड ख़राब हो गया। तो पीछे इसका काम चल रहा था, तो होप सो ये मतलब एक आध महीने में ये रोड हो जाएगा, पता नहीं अभी। चलो ठीक है, कोई नहीं यार, अभी हार्डली कुछ डिस्टेंस बचा है, कंप्लेन करने में कुछ मतलब नहीं है, और वैसे ही बाइकर को कंप्लेन करने का कोई हक नहीं होता है। तो गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं। So this is where we are staying. Home stay है, देख सकते हो, बहुत शांत है। अभी हम आपको रूम टूर देते हैं एग्जैक्टली कहाँ पे। तो अच्छा, अभी बंद कर देता हूँ, मैप बंद हो, मैप की ज़रूरत नहीं अभी।
2,000 years later.
So guys, this is how the room is. हम चेकआउट करने के टाइम पे मैं आपको रूम टूर दे रहा हूँ क्योंकि पहले रह गया था। This is a bathroom, this is a washroom और this is a view from the gallery. Hey guys, good evening. अभी मस्त फ्रेश हो गया हूँ, नहा भी के हो गया, और अभी हम जा रहे हैं मंदिर। तो हरिहरेश्वर का बहुत पुराना मंदिर है और उसका बहुत नाम है। इनफैक्ट इसको दक्षिण काशी भी बोलते हैं। I am not sure, मैं चेक करके बताता हूँ आपको। और ये व्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। जानबूझ के मैं ख़त्म कर रहा हूँ क्योंकि नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा। प्लीज़ ये व्लॉग मैं इसी के साथ यहीं पे ख़त्म करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।